तो चलो प्यारे इस बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो। ये बेसिकली एक ऐसा क्वेश्चन है जो बहुत बार जेई में पूछा गया है। सबसे पहले ये एडवांस में आया था, फिर मेंस वगैरह में बार बार ये आने लगा। तो टू प्लेनेट है जिसका मास कैपिटल एम है, 16m है, their radius a and two a, मतलब <coughs> एक 16m है बड़ा प्लेनेट है दैट इज 16m, और ये छोटा प्लेनेट है जिसका मास m है, इसकी जो रेडियस है टू ए है और इसकी जो रेडियस है बच्चों वो ए है respectively. Separation between the centre of planet is ten a, मतलब ये जो डिस्टेंस है वो टेन ए के इक्वल है। टेन ए इनके बीच का सेंट्रल सेपरेशन है, this separation is ten a. A body of mass fired from the surface of larger, uh, larger planet toward the smaller planet along the line of joining their center. ये जो बॉडी है ये यहाँ से, तो ये पॉइंट मैं इस पॉइंट का नाम मैं ए रख देता हूँ, और ये जो पॉइंट है जब इसको मैं फायर करूँगा मुझे ए से इस प्लेनेट जो बड़ा वाला है 16m से स्मॉल एम पर इसको पहुँचाना है। लेकिन याद रखना कि the body is able to reach the surface of the planet minimum firing speed. देखो मैक्सिमम की तो कोई लिमिट नहीं है भाई, मैक्सिमम अच्छा खासा यहाँ वेलोसिटी दे दो चला ही जाएगा, लेकिन मिनिमम वेलोसिटी कितना दोगे, तो अगर मिनिमम वेलोसिटी से कम दोगे मान लो, तो अगर यहीं पर रहा तो वापस आ जाएगा, यहाँ रहा तो वापस आ जाएगा, यहाँ रहा तो वापस आ जाएगा। मतलब एक ऐसा पॉइंट है इनके बीच जहाँ न्यूट्रल पॉइंट है, जहाँ पर नेट फोर्स क्या है इन दोनों का जीरो है। अगर उसके इधर रहा, इस रीजन में रहा तो भाई दोबारा वापस आ जाएगा, वेलोसिटी कम रहा, और बहुत ज़्यादा दे दोगे तो अब तो चले ही जाएगा इधर यार, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो एक खास मिनिमम स्पीड हमें देना है तो जिससे वह ए न्यूट्रल पॉइंट जहाँ पर नेट फोर्स जीरो है बस वहाँ पहुँच जाए यार, ठीक है। तो जस्ट जब वहाँ पहुँच जाएगा इस पॉइंट पर, इस पॉइंट का नाम मैं बी दे देता हूँ, तो वो सी पॉइंट पर तो पहुँच ही जाएगा उसके प्लेनेट पे। हमें मतलब जस्ट पहुँचाना है, तो velocity of the point B पर उस पार्टिकल की, उस बॉडी का जो मास है वो जीरो होना चाहिए बी पॉइंट पर, और ए पॉइंट पर हमने वेलोसिटी भी ए दिए, वही हमको चाहिए, ये वाला हमें कैलकुलेट करना है। तो आई होप कि समझ में आ गया होगा। तो बी पॉइंट पर नेट फोर्स जीरो है, तो ये जो एम मास का पार्टिकल है, अगर इस पे नेट फोर्स एम मास का पार्टिकल नेट फोर्स जीरो है, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये हुआ कि इसको ये जो एम वाला है वो इधर जितने फोर्स से ये खींच रहा होगा उतना ही फोर्स से दूसरा वाला भी खींच रहा होगा भाई।
जितने फोर्स से ए खींच रहा है उतना ही फोर्स से ये दूसरा वाला भी इक्वल एंड अपोजिट खींच रहा होगा, जिससे इस पे नेट फोर्स जीरो आ जाएगा। मतलब F1 और F2 की जो वैल्यू है वो आपस में इक्वल होना चाहिए यार, मैग्नीट्यूड में और डायरेक्शन में अपोजिट होगा, तभी जाके नेट फोर्स जीरो होगा। तो सबसे पहले हमें ये वाली डिस्टेंस हमें निकालनी पड़ेगी। तो चलो मान लेते हैं इसके इसके सेंटर से ये वाली जो डिस्टेंस है, तो ये डिस्टेंस बेसिकली ये डिस्टेंस मान लेते हैं इसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे ये न्यूट्रल पॉइंट है। तो इसके सेंटर से ये कितना आ जाएगा डिस्टेंस, तो इसके सेंटर से आ जाएगा ten a minus x distance. तो ये ten a minus x distance पे नेट फोर्स जीरो हो रहा है। तो सबसे पहले हमारा टारगेट है एक्स की वैल्यू निकालना, उसके बाद एनर्जी कंजर्व करा देंगे। तो एक्स की वैल्यू मतलब force by the first force by the planet small m और बाय द सेकेंड फोर्स, ये दोनों आपस में मैग्नीट्यूड में इक्वल एंड अपोजिट होंगे। तो पहले वाले जो छोटा एम है तो G Newton's law of gravitation m small m x का स्क्वायर बराबर होगा जी उसका मास कितना है सिक्सटी एम, सिक्सटीन एम और a small m upon ten, ten a minus x का होल स्क्वायर। तो इसका मतलब ये हुआ कि जी ने जी को कैंसिल कर दिया और एम ने एम को कैंसिल कर दिया। तो यहाँ से तुम देखोगे तो अब हमें x की कैलकुलेशन करनी। x की कैलकुलेशन के लिए ten a minus x square एक काम करता हूँ, ten a minus x square यहाँ पे मैं ले लेता हूँ और इसको कैलकुलेशन बहुत आसान है और इसको मैं यहाँ सॉल्व कर लेता हूँ। तो <coughs> तो यहाँ से देखोगे ten a minus x upon x का सिक्सटीन का होल स्क्वायर यहाँ लिख सकते हो और इधर लिख सकते हो एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, और अपान वन। तो यहाँ से तुम देखोगे तो ये पूरा कट गया और ten a minus x is equal to sixteen x. तो सिक्सटीन एक्स का जब स्क्वायर करोगे तो ये जो है वो बेसिकली फोर बन जाएगा, तो ये फोर आ जाएगा, तो ये फोर का होल स्क्वायर, तो ये, ये कुल मिला के फोर आ जाएगा। तो ये आ जाएगा, ये ten a is equal to four x आ जाएगा, ये रूट हट जाएगा, तो ten is equal to five x. तो यहाँ से एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी टू ए। तो ये जो है टू ए, तो ये टू ए पे न्यूट्रल पॉइंट लाई करेगा यहाँ से। तो यहाँ से कितना आ जाएगा भाई, एट ए, एट ए आ जाएगा ये इस वाले पॉइंट पे। अब हमें कुछ नहीं करना है, बेसिकली हमें पॉइंट ए और बी पर एनर्जी कंजर्व करा देना है। तो mechanical energy at the point A must be equal to mechanical energy at the point B. Clear है?
तो ए और बी पर अगर मैं मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व कराता हूँ तो मैकेनिकल एनर्जी ए पर जब लिखोगे तो kinetic energy half m V A square और पोटेंशियल एनर्जी 16 एम और इस स्मॉल एम, ये जो स्मॉल एम है और 60 एम एम के बीच पोटेंशियल एनर्जी लिखो तो minus G sixteen capital M small m और ये टू ए सरफेस पे है, प्लस इस वाले को स्मॉल एम को कैपिटल एम भी तो अट्रैक्ट करेगा छोटा वाला प्लेनेट, तो इनके बीच potential energy G M small m और इसके सरफेस से तो ये पूरा टेन ए था, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी आ जाएगी, ये वाला डिस्टेंस यहाँ से ये डिस्टेंस कितना आ जाएगा भाई सेंटर से एट ए, क्योंकि ये टू ए यहाँ से निकल चुका तो ये टू दे दिए दिया हुआ था ना, तो ये आ जाएगा एट ए। देखो टू ए यहाँ पे बाद में दिया हुआ था बच्चों डिस्टेंस टू ए, ठीक है। चलो तो ये रहा कहानी कहाँ की, ये रही कहानी ए की। उसी तरह से जस्ट बी पर पहुंच गया तो काइनेटिक गया जीरो और पोटेंशियल गया जी और sixteen capital M small m और इसके सेंटर से कितना डिस्टेंस पे है भाई, तो इसके बी पॉइंट पर बड़े वाले स्फीयर के सेंटर से जो डिस्टेंस है वो है एट ए और minus potential G capital M small m और छोटे वाले सेंटर से डिस्टेंस कितना है टू ए, जो कि हम पहले ही निकाल चुके हैं। तो अब कुछ नहीं है, इसको सॉल्व करके वी ए निकाल लेंगे, अपना सोल्यूशन डन हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करके अगर वी ए कैसे, कैसे निकालें तो कैप स्मॉल एम यहाँ से तुम देखोगे तो स्मॉल एम को कॉमन है तो स्मॉल एम को रिमूव कर दो। तो स्मॉल एम को रिमूव करने के बाद यहाँ से जो बचेगा वो भी ए का स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू और यहाँ से माइनस सिक्सटीन, टू फोर से मल्टीप्लाई कर दो तो सिक्सटी फोर और ये minus sixty five capital G M upon eight A इधर बचा, इधर बचा आ, फोर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करो तो सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी, सिक्सटीन और फोर ये twenty capital G capital M upon eight A, ये वाला हमें हमारे पास बच गया। तो फाइनली यहाँ पर देखोगे तो भी ए का होल स्क्वायर जो आ जाएगा two is equal to sixty five G M upon eight A और minus twenty G M upon यहाँ से G M upon eight A. तो इसका मतलब ये हुआ कि सिक्सटी फाइव और ए जब forty five G M upon eight A और ये तो वी ए की जो वैल्यू आ जाएगी वी ए वो आ जाएगी forty five G M over four A under root ये। अब तुम इसको देखोगे और अच्छे से देखोगे तो वी ए की जो वैल्यू आ जाएगी वो नाइन मतलब थ्री बाई टू three by two five G M over A under root. This is the final solution of this problem. तो ये वाली इतनी minimum, this is the minimum, minimum, minimum speed. अगर स्पीड इससे कम है, ठीक है, स्पीड इससे कम है तो वापस आ जाएगा, स्पीड इससे ज़्यादा है तो चला जाएगा, और स्पीड इसके बराबर है तभी भी चला जाएगा। तो ये हमारी कहानी थी, मतलब three by two five G M under root. तो हमारा बी ऑप्शन सही बन जाता है कि आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा, और बहुत फेमस सवाल है, बार बार ये पूछा जाता है। Thanks for watching this video.